दोस्तो इस समय जब भी हम कोई electronic समान या electronic device खरीदने जाते हैं तो हम यह सोचते हैं कि जो भी हम electronic समान खरीदें उसमें कोई न कोई features extra मिले या कोई उसमें नई technology मिले जिसका यूज करके काम को आसान बना सके तो दोस्तो इस वीडियो में हम बात करेंगे smart tv के बारे में दोस्तो इस समय smart tv को लोग जादे पसंद कर रहे हैं वो जादे big भी रहा है और इतने मात्रा में उसमें इतनी features दी रही हैं जिससे लोगों को बहुत जादे वो अपने तरफ आकरसित कर रही है तो दोस्तो चले इस के बारे में समझते हैं कि smart tv क्या होता है इसमें क्या क्या features दी होती है और कौन कौन सी company smart tv बनाती है और इसमें कौन सी company हमारे लिए अच्छी रहेगी हलो दोस्तो मैं हूं सुनिल मौरिया आप देख रहे हैं sm techno guru अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब करें तो दोस्तों पहले तो यह समझते हैं कि smart, tv होती क्या है दोस्तों पहले कि जो tv है उसमें LED या 50-50 inch की screen या tv ले ले लेते थे लेकिन वो tv smart नहीं होती थी क्योंकि उसमें internet की सुविदां और इस समय जो चल रही है दूर है जैसे कि इस समय जो आप पिक्चर अजर में प सीरीज के नाम से जानते हैं जैसे Amazon Prime, Netflix या बहुत सारे इस तरह से सीरीज आ गये हैं जो इंटरनेट से चलते हैं आपको डिश टीवी या फिर एर टेल टीवी चेट पे आपको अवेलेबल नहीं होता है यह सारे सीरीज आपको इंटरनेट से ही चलाना पड़ता है तो दोस्तो स्मार्ट टीवी में इंटरनेट की सुविदा दी गये हैं वहाँ से उसको Wi-Fi के जरिए आप उसे कनेट करके वो सारे सीरीज आप देख सकते हैं दोस्तो जिस TV में Wi-Fi या Internet Cable लगाने के सुभिदा दिया हो उस TV को Smart TV कहा जाता है तो चलिए दोस्तो आगे बढ़ते हैं कि हमें कौन-कौन से TV या Market में कौन-कौन से TV आई है जो Smart TV के नाम से जाना जाता है पहले तो हम बात करेंगे MI के इसके बारे में बात करेंगे इसकी प्राइस क्या है और इसमें क्या-क्या features हैं दोस्तो इस वीडियो में हम 32 इंच, maximum 40 या 42 इंच के Smart TV को ही बताएंगे कि उसमें क्या क्या features हैं और कौन-कौन से company है तो दोस्तो यह पहला MI TV है जिसका model number है 4A Pro 80 cm और इसको इंच में मापे तो यह 32 इंच का है दोस्तो इसमें feature दी गई है HD ready Android LED TV मिलेगा यह black color का मिलेगा with data saver के साथ दोस्तो data saver का मतलब यह है कि जब भी इसमें internet या wifi यूज़ करेंगे तो इसमें जादे आपका internet की खपत नहीं होगी कमी खपत में आप जादे videos या कुछ series को देख सकते हैं और इसके features की बात करें तो resolution की बात करें तो HD ready Android TV 1366 x 768 pixel का आपको resolution मिलेगा और इसका refresh rate है 80 Hz दोस्तो connectivity की बात करें तो इसमें 3 HDMI port दिया हुआ है जो setup box से connect करने के लिए दिया हुआ है और इसमें blu-ray player gaming console की सुभिधा भी दी गई है इसमें दो USB port भी दिया हुआ है जिससे USB pen drive या hard drive को connect करके आप इसमें कोई video pictures या data को read कर सकते हैं या play कर सकते हैं दोस्तों इसमें sound की जो features है 20 watt output दिया हुआ है जो dolby plus DTS HD की quality मिलेगी यह sound की quality है दोस्तों अगर smart TV की बात करें या smart features की बात करें तो इसमें wifi दिया हुआ है patch wall दिया हुआ है netflix, prime video, disney, hot star and other more भी बहुत सारे चीज़ें का यानि कि जो भी आप series use करना चाहते है यह इनमें सारे series का आपका option मिलेंगा उन series पर click करके आप उन चीज़ों को या उन series को आप देख सकते हैं और इसमें एक और extra features दिया हुआ है Google Assistant जिससे आप बोलकर किसी भी series को सर्च करना चाहते हैं तो बोलकर उस series को सर्च करके प्ले करके आप देख सकते हैं वन येर की warranty है और एक्स्ट्रा वन येर की आपको प्लेट की warranty मिलेगी इसकी प्राइस की बात करें तो दोस्तों इसका प्राइस एमाजोन पे 12,999 इंक्लूडिंग GST के साथ आपको मिलेगी दोस्तों नेक्स टीवी है नेक्स स्मार्ट टीवी है LG का जो 80 cm है और इसके इंच में बात करें तो 32 इंच है और इसमें HD Ready LED स्मार्ट टीवी और इसका मॉडल अमर है 32 LM560 BPTC विट IPS डिस्प्ले के साथ मिलेगा इसकी प्राइस की बात करें तो एक एमाजोन पे 14,999 इंक्लूडिंग GST के साथ मिलेगा स्मार्ट टीवी का रिजॉलूशन है 1366 x 768 और इसका रिफरेश रेट है 50 Hz दोस्तों इसमें कनेक्टिविटी की बात करें तो 2 HDMI पोर्ट दिया हुआ है सेटप बॉक्स के कनेक्ट करने के लिए और ब्लू रे प्लेयर दिया हुआ है गेमिंग कंसोल और एक USB पोर्ट दिया हुआ है जिससे आप हार्डिक्स और USB डिवाइस को कनेक्ट कर सकते हैं उसके बाद sound की quality है इसमें 10W output दिया हुआ है और इसमें भी smart TV की features होती है वो सारे features इसमें भी available मिलेंगे दोस्तों जो अभी हमने आपको explain किया है smart TV क्या है यानि smart TV में जो भी features है इस smart TV में भी आपको वो features मिलेंगे उसके बाद smart TV है जिसकी company है Samsung इसका size है 80 cm और इंच में बात करेंगे 32 inches Undertainment Series HD Ready LED smart TV है जिसका model number है UA32T434-0AKXXL यह glossy black में मिलेगा यह 2020 का model है दोस्तों इसकी features में इसका resolution की बात करें तो यह HD features मिलेंगे और resolution है 1366 x 768 pixel और इसके refresh rate की बात करें तो 60 Hz इसका refresh rate आपको मिलेगा connectivity की बात करें तो इसमें 2 HDMI port मिलेगा setup box के connect करने के लिए blu-ray player मिलेगा gaming console मिलेगा और एक USB port मिलेगा जिससे आप USB hard disk या कोई भी USB device को connect कर सकते हैं और इस TV में sound की quality दी गई है 20 watt output Dolby Digital Plus यह technology है sound की और इसमें भी smart TV का जो features है जैसे personal computer, screen share, music system, content guide या connect share movies यह सारी features इस TV में available आपको मिलेंगी और जहां तक इसकी price की बात करें तो इसकी price है 14,999 रुपय इंक्लूडिंग GST के साथ Amazon पे आपको मिल जाएगे दोस्तों इस video में जो भी हम TV के बारे में जो भी smart TV के बारे में बात करेंगे यदि आप online खरीदना चाहते हैं ति इन सभी TV का link हम description में डाल देंगे उन link पर click करके आप इन TV को खरीद सकते हैं जो आपको पसंदो उसके बाद next smart TV है OnePlus का दोस्तों OnePlus में Y-series का यह TV है जिसका size है 80 cm 32 inches इसमें HD Ready LED Smart Android TV जिसका model अंबर है 32 Y1 यह TV black में मिलेगा और इसका model 2020 का model है और इसकी features की बात करें तो feature में resolution की बात करें तो इसका भी resolution 1366 into 768 pixel आपको resolution मिलेगा और reference rate की बात करें तो 60 hertz इसका reference rate मिलेगा उसके बाद connectivity की बात करें तो 2 HDMI port मिलेंगे जो setup box को connect करेंगे और blu-ray, player, gaming console और 2 USB port जिससे आप hard disk या USB device को connect कर सकते हैं उसके बाद sound quality की बात करें तो इसमें भी 20 watt output मिलेगा Dolby Audio के साथ इस TV में smart features यह हैं कि Android TV 9.0 दिया हुआ है OnePlus Connection, Google Assistants, Play Store, Share Album, Supported App, Netflix, YouTube, Prime Video, Content, Calendar, Oxygen, Play यह बहुत सारी इसमें features दिया हुआ है, दोस्तों जबी भी OnePlus की बात आती है, वहाँ पे सारे TV से सारे electronics devices से अगर comparison किया जाए तो सबसे best OnePlus की features आपको मिलेंगी दोस्तों इसमें जो भी electronic OnePlus की आती है तो वह Apple से comparison करता है और Apple से कुछ ज़ादे ही features OnePlus company अपने devices में या अपने कोई भी electronic device निकालती है उसमें यह सारी सुविधाएं देती है तो दोस्तों इसकी price की बात करें तो इसका price है 14,999 रुपया including GST के साथ उसके बाद next TV के बारे में बात करें तो यह TV तोसीबा का है 108 cm और इंच में बात करें तो 43 इंच का मिलेगा और यह Vida OS Series का मिलेगा Full HD Smart TV with ADS LED TV जिसका model number 43L5050 इसका color black में मिलेगा और इसका model है 2020 का इसके features की बारे में बात करें तो resolution है इसका Full HD resolution मिलेगा या इसका pixel है 1920 x 1080 pixel refresh rate की बात करें तो 80 Hz इसका refresh rate मिलेगा जहां तक connectivity की बात करें तो इस TV में दो HDMI port मिलेगा setup box को connect करने के लिए उसके बाद gaming console मिलेगा उसके बाद दो USB port मिलेगा जिससे आप hard drive या कोई भी USB port आप जोड़ सकते हैं sound की बात करें तो इसमें 24 watt output sound मिलेगा और sound की quality dbx tv का sound मिलेगा powerful dolby audio के साथ smart tv features की बात करें तो इसमें video OS मिलेगा designed specifically for televisions fast, simple and easy, customizable, quick remote, app store, netflix, prime video और up tv या hangama and more options इसमें बिलेंगे या tv भी आपको one year warranty रेती है और इसकी price की बात करें तो इसमें 22,490 रुपया including GST के साथ आपको Amazon पे मिल जाएगा next tv है Panasonic का जिसका size है 100 cm और inch में बात करें तो 40 inches का इसकी size है full HD Android smart LED TV का model number है TH40HS450DX इसका color black में मिलेगा और यह 2020 का model है यह TV आपको full HD मिलेगा जिसका resolution है 90 20 x 1080 pixel refresh rate की बात करें तो 60 Hz का refresh rate मिलेगा और इसमें connectivity की बात करें तो 2 HDMI port setup box के लिए ब्लू-ray player gaming console मिलेगा दो USB port आपको USB device को connect करने के लिए मिलेगा smart TV features की बात करें तो Android OS version 9.0 का मिलेगा by Google और ARM CA53 quad core with TEE and secure boot 1.1 GHz और Google Assistant built in Netflix Amazon Prime YouTube और या बहुत सारे series के लिए इसमें आपको option मिलेगी और जहां प्राइस की बात करें तो 20,990 रुपय इंक्लूडिंग GST के साथ नेक्स्ट है और लास्ट टीवी है यह टीवी ओनीडा का 80 cm और इंच में बात करें तो 32 inches का मिलेगा इसमें फाय टीवी एडिशन HD Ready Smart IPS LED TV का यूज किया गया है और इसके model की बात करें तो 14,199 रुपया इंक्लूडिंग GST के साथ आपको Amazon पर मिल जाएगा रिजलूशन की बात करें तो 1366 x 768 रिजलूशन मिलेगा और रिफ्रेश रेट की बात करें तो 60 Hz का इसका रिफ्रेश रेट मिलेगा उसके बात साथ कनेक्टिविटी में 3 HDMI पोर्ट मिलेगा सेटब बॉक्स को कनेक्ट करने के लिए ब्लू-RAY प्लेयर मिलेगा गेमिंग कॉंसोल मिलेगा और एक USB पोर्ट मिलेगा जिससे आप USB डिवाइस कनेक्ट कर सकते हैं और साउंड की बात करें तो 60 वार्ट का आउटपूट साउंड मिलेगा और प्राइस की बात करें तो इसमें हमने प्राइस अभी बताया है कि स्मार्ट टीवी क्या है और इन जो भी हम टीवी बता हैं उन में से आप कोई भी खरिश सकते हैं अपने पसंद के अनुसार दोस्तों इसके लिए हमारे वीडियो को लाइक करिए सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन पर प्रेस करना नह बोले धन्यवाद